नमस्कार, स्वागत है आपका HCN News में। आपके साथ मैं हूं अनुष्ठा सिंह।
एक ही मां के गर्भ से एक साथ दो, तीन या चार बच्चे के जन्म की बात थोड़ी आम है, लेकिन कैसा हो अगर हम आपको ये बताएं कि एक औरत ने एक साथ नौ बच्चों को जन्म दिया। दरअसल Mali की एक महिला ने Morocco में एक साथ नौ बच्चों को जन्म दिया और सबको हैरान कर दिया। खबर है कि सभी बच्चे पूरी तरीके से स्वस्थ हैं। Mali सरकार ने 25 साल की हलीमा सीजे को अच्छी देखभाल के लिए 30 मार्च को Morocco भेज दिया था। पहले माना जा रहा था कि हलीमा के गर्भ में छह बच्चे हैं। एक साथ एक गर्भ से छह बच्चे का जन्म असामान्य है और नौ बच्चों का जन्म तो और भी असामान्य है। Morocco के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता रशीद कौदरी ने कहा है कि उन्हें देश में ऐसे नौ बच्चे के जन्म की कोई जानकारी नहीं है, लेकिन Mali के स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि हलीमा ने सिजेरियन सेक्शन द्वारा पांच लड़कियों और चार लड़कों को जन्म दिया है। Mali के स्वास्थ्य मंत्री ने जानकारी दी है कि मां और बच्चे अब तक स्वस्थ हैं। हलीमा को नौ बच्चों को जन्म देना अपने आप में दुर्लभ है। अब पूरे विश्व में तीसरा ऐसा मामला है। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया और मलेशिया में महिलाओं ने नौ बच्चों को जन्म दिया था। हालांकि इन बच्चों की जन्म के कुछ समय बाद ही मौत हो गई थी। हलीमा को प्रसव से ठीक पहले विमान के जरिए Morocco पहुंचाया गया था। हलीमा का प्रसव कराने वाले डॉक्टर याजीद मुराद ने कहा है कि सभी बच्चे करीब तीस सप्ताह के हैं। उन्होंने कहा है कि यह प्रयास किया गया है कि प्रसव देरी से हो ताकि बच्चों को जिंदा बचाने की संभावना बढ़ जाए। उन्होंने कहा है कि ये बच्चे 25 सप्ताह पर होने वाले थे, लेकिन हमारे प्रयासों से वे पाँच सप्ताह और अपनी मां के पेट में रहे। इससे उनके जिंदा रहने की संभावना अब काफी बढ़ गई है। डॉक्टर मुराद ने कहा है कि आमतौर पर जो बच्चे तीस सप्ताह के आसपास पैदा होते हैं और उन्हें सही इलाज दिया जाता है तो उनके लिए जिंदा बचने की संभावना अस्सी प्रतिशत तक हो जाती है। उन्होंने कहा कि मुझे भरोसा नहीं था कि 25 सप्ताह में पैदा होने पर सभी बच्चे जिंदा बचेंगे या नहीं, इसलिए पाँच सप्ताह का समय प्रसव के लिए और बढ़ाया गया।
देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए HCN News. धन्यवाद।